एक बार की बात है, रामपुर नामक गांव में सुलेखा अपने दो बच्चों और बीमार पति के साथ एक छोटे से घर में रहा करती थी। सुलेखा का पति एक गंभीर बीमारी की चपेट में था, जिसका इलाज कराने के लिए सुलेखा को बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती थी। सुलेखा गांव के ही एक सेठ के घर में काम क्या करती थी। एक दिन सुलेखा अपने सेठ के घर में काम कर रही थी कि तभी सेठ की पत्नी आती है और सुलेखा को जोर से थप्पड़ मारकर कहती है, गरीब दो टके की नौकरानी, कभी पंखा तूने अपने घर में भी चलाया है जो तू महारानी बनकर पंखा चलाकर पोंछा लगा रही है? तेरी हिम्मत कैसे हुई पंखा चलाने की? क्या तुझे पता नहीं कि गर्मियों में कितना ज्यादा बिल आता है? घर में तीन तीन एसी चलते हैं और तूने यहाँ पर आराम से पंखा चला रखा है। गरीब नौकरानी, चल पंखा बंद कर। वो मालकिन जी, मैंने पंखा अपने लिए नहीं चला रखा, वो पोंछा लगा रही थी ना, बस इसलिए पंखा चला रखा था। अगर पंखा नहीं चलाऊंगी तो फर्श गीला रह जाएगा और कोई भी गिर सकता है। हाँ हाँ, मैं तुम जैसे गरीबों को अच्छी तरह से जानती हूँ। पोंछा लगाने का तो सिर्फ एक बहाना है। पंखा तूने अपने लिए चला रखा है ताकि आराम से ठंडी ठंडी पंखे की हवा खा सके। क्या मैं तुम जैसे गरीबों को जानती नहीं? तुम्हारे घर में तो कुछ होता नहीं, लेकिन बड़ी बड़ी कोठियों में आकर ऐशो आराम वाली जिंदगी जीना चाहते हो। चुपचाप पंखा बंद कर, तेरा बाप बिल नहीं भरेगा, बिल हमें ही भरना है। सुलेखा की मालकिन बहुत ही ज़्यादा खड़ूस थी, बदतमीज़ थी और वो गरीबों के ऊपर बिल्कुल भी रहम नहीं करती थी। सुलेखा पंखा बंद कर कर पोंछा लगाने लगती है और जब साफ सफाई हो जाती है तो किचन में खाना बनाने के लिए चली जाती है। आज गर्मी बहुत ही ज़्यादा थी, सुलेखा को बहुत ही ज़्यादा पसीना आ रहा था, उसे बहुत ही ज़्यादा प्यास लग रही थी कि तभी वो फ्रिज से ठंडा पानी निकालकर पीने लगती है और तभी वहाँ पर सेठ की पत्नी आ जाती है और वो ठंडा पानी उससे छीनकर दोबारा से थप्पड़ मारती है। गरीब दो टके की नौकरानी, तुझे मुझे कितनी बार समझाना पड़ेगा, यह फ्रिज का ठंडा पानी तुम्हारे जैसे गरीब नौकरों के लिए नहीं रखा हुआ है, हमारे जैसे अमीर लोगों के लिए रखा है। यह ठंडा पानी सिर्फ हम जैसे अमीर लोग ही पी सकते हैं, तुम जैसे गरीब नहीं। तेरी हिम्मत कैसे हुई फ्रिज का ठंडा पानी निकाल कर पीने की? अगर दोबारा मैंने तुझे फ्रिज का ठंडा पानी पीते हुए देखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। बिल तुम्हें नहीं भरना होता, बिल हम भरते हैं, तो इसलिए ठंडा पानी भी हम ही पियेंगे। चुपचाप नल का पानी पी।
ठंडा पानी पिएगी गरीब। हम्म? वो मालकिन जी, मैं तो नल का ही पानी पीती हूँ। आज गर्मी बहुत ज़्यादा है ना, इस वजह से गला सूख रहा था, तो बस इसलिए थोड़ा ठंडा पानी पीने जा रही थी। क्षमा कर दीजिए, आज के बाद मैं आपके फ्रिज का ठंडा पानी नहीं पीऊंगी। हम्म, ठीक है, तेरे लिए भी यही ठीक होगा। अगर मैंने तुझे दोबारा फ्रिज का ठंडा पानी पीते हुए देखा या पंखे में बैठे हुए देखा तो मैं तुझे यहाँ से नौ दो ग्यारह कर दूंगी। बेचारी गरीब सुलेखा दोबारा से इतनी ज़्यादा गर्मी में काम करने लगती है। ना उसे पंखे की हवा मिलती है और ना ही फ्रिज का ठंडा पानी, और वो पूरे दिन इतनी ज़्यादा गर्मी में काम कर कर हारी थकी घर पर जाती है और घर पर चूल्हा जलाकर अपने बच्चों के लिए खाना बनाती है और उसके बाद अपने बीमार पति की सेवा करती है। और इसी तरह सुलेखा का दिन गुजर जाया करता था। अगले दिन सुलेखा के दोनों बच्चे सुलेखा से कहते हैं, मामा पाँच रुपए दो ना, मुझे ठंडी ठंडी कुल्फी खानी है। माँ मुझे भी ठंडी ठंडी कुल्फी खानी है। <laughs> हाँ हाँ, क्यों नहीं मेरे प्यारे बच्चों, मैं तुम्हें ठंडी ठंडी कुल्फी ज़रूर खिलाऊंगी। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, अभी तुम्हारी गरीब माँ के पास पैसे नहीं हैं। जैसे ही इस महीने पगार मिलेगी वैसे ही मैं तुम्हें कुल्फी खिलाऊंगी, ठीक है? मेरे प्यारे बच्चों, अब मुझे काम पर जाने दो और धूप में बिल्कुल भी मत खेलना, लू चल रही है, बीमार हो जाओगे, ठीक है? माँ, इस साल तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी है, घर के अंदर भी सुकून नहीं मिल रहा। हम अपने कपड़े भिगो लेते हैं लेकिन गर्मी के कारण एकदम सूख जाते हैं। इतनी ज़्यादा गर्मी है। आपके तो मज़े हैं, आप इतनी बड़ी कोठी में काम करती हैं, आपको तो पंखे की हवा, फ्रिज का ठंडा पानी सब मिलता होगा। माँ, क्या हम भी आपके साथ चले कोठी? अरे नहीं नहीं मेरे प्यारे बच्चों, मैं वहाँ पर काम करने जाती हूँ, ना कि आराम करने के लिए। और मालकिन को बच्चे बिल्कुल भी पसंद नहीं, इसलिए मैं तुम्हें वहाँ नहीं लेकर जा सकती। अगर लेकर गई तो वो मुझे नौकरी से निकाल देंगे, इसलिए तुम अपने बाबा का ख्याल रखना, मैं जा रही हूँ, ठीक है? ऐसा कहकर बेचारी सुलेखा अपने बच्चों को घर पर छोड़कर काम करने चली जाती है। वो अपने बच्चों को क्या बताती कि उसकी खड़ूस मालकिन कितनी ज़्यादा बदतमीज़ है। वो उसे पंखे की हवा नहीं खाने देती, फ्रिज का ठंडा पानी नहीं पीने देती। सुलेखा सेठ के घर पर जाकर काम करने लगती है कि तभी सेठ की पत्नी आती है और सुलेखा से कहती है, ओ सुलेखा, आज मेरे बेटे का बर्थडे है और हम अपने बेटे का बर्थडे बाहर सेलिब्रेट करने नहीं जा रहे, हम घर पर ही सेलिब्रेट करेंगे। इसलिए तुझे पूरी टेरेस अच्छी तरह से साफ करनी होगी, कहीं पर भी कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए।
कुछ समय बाद डेकोरेशन वाले आने वाले हैं, टेरिस को अच्छी तरह से सजाएंगे। चल जा जल्दी से टेरिस को साफ कर, बहुत ही ज़्यादा गंदी हो रही है। मालकिन जी, पहले यहाँ के काम समेट लेती हूँ, उसके बाद छत साफ कर दूंगी। थोड़ी धूप भी कम हो जाएगी। आज गर्मी बहुत ही ज़्यादा है, धूप बिल्कुल सर पर ही है। ऐसा लग रहा है कि धूप की किरणें जान ही ले लेंगी। बहुत ही ज़्यादा गर्मी है। जैसे ही धूप ढल जाएगी मैं छत साफ करने चली जाऊंगी। इतने मैं यहाँ का काम समेट लेती हूँ। गरीब दो टके की नौकरानी, मैंने तुझसे पूछा कि महारानी बताइए कि पहले आप छत साफ करोगी या फिर नीचे के काम समेटोगी? तू इस घर की नौकरानी है नौकरानी, और मैं इस घर की मालकिन, और मालकिन जो कहेगी तुझे वो ही करना होगा। पहले छत साफ होगी तो छत ही साफ होगी, यहाँ के काम बाद में हो जाएंगे। चुपचाप जा और पूरी छत अच्छी तरह से साफ कर। देखो तो महारानी के ठाट, जब छाँव आ जाएगी तब छत साफ करेगी। हम्म? इतनी ज़्यादा गर्मी में दोपहर के 12 बजे जब सूरज बिल्कुल अपनी चरम सीमा पर होता है, तब सेठ की पत्नी बेचारी गरीब सुलेखा को छत साफ करने के लिए भेजती है। वो गरीब उसके पास अपनी मालकिन की बात मानने के सिवा और कोई चारा भी तो नहीं था। अरे बाप रे बाप, छत इतनी ज़्यादा गंदी हो रही है। मालकिन को भी अपने बेटे का जन्मदिन यहीं पर मनाना था, गार्डन में ही मना लेती तो कितना अच्छा रहता। कल ही तो मैंने पूरा गार्डन साफ किया था, आज गर्मी भी कितनी ज़्यादा है। हे ऊपर वाले, मुझे तपती धूप और गर्मी से बचा। आज तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी है और इतना सारा काम। पहले सामान उठाकर एक साइड में लगा देती हूँ, हाँ यही ठीक रहेगा। बेचारी सुलेखा पसीने पसीने हो रही थी, उसे बहुत ही ज़्यादा गर्मी लग रही थी और गर्मी लगती भी क्यों ना। पहले वो सामान को साइड में लगाती है और उसके बाद झाड़ू लगाती है। सुलेखा 12 बजे से 3 बजे तक छत पर रहती है, छत को साफ करती रहती है और इतनी ज़्यादा धूप में, इतनी ज़्यादा गर्मी में वो 3 घंटे लगातार छत साफ करती रहती है, जिस वजह से उसे चक्कर आने लगते हैं और वो कुछ समय के लिए छाँव देखकर छाँव में बैठ जाती है कि तभी वहाँ पर सेठ की पत्नी आती है और सुलेखा से कहती है, वाह वाह वाह, देखो तो महारानी यहाँ पर कितने आराम से छाँव में बैठी है और वहाँ पर चीख चीख कर मेरा गला सूख गया। महारानी, मैं तुझे आराम के पैसे देती हूँ या फिर काम करने के? तू यहाँ पर आराम से छाँव में बैठी है और वहाँ पर तुझे बुला बुला कर मैं थक गई। अगर छत साफ हो गई थी तो तेरी हिम्मत कैसे हुई यहाँ पर बैठने की? नीचे इतने सारे काम हैं। वो मालकिन जी, बस अभी 5 मिनट पहले ही छत साफ हुई है। गर्मी बहुत ही ज़्यादा लग रही थी इसलिए थोड़ी देर के लिए यहाँ बैठ गई और कब आंख लग गई पता ही नहीं चला। मुझे क्षमा कर दीजिए, गलती हो गई। बताइए क्या काम है? काम था लेकिन अब नहीं है, क्योंकि तू इस कोठी में नहीं रहने वाली। मैं तेरी जगह दूसरी नौकरानी को रख लूंगी जो एक आवाज में मेरा काम सुने, तेरी तरह काम चोर ना हो। पाँच मिनट के अंदर अंदर मेरी कोठी से बाहर निकल, मैं तुझे यहाँ पर नहीं देखना चाहती। महारानी छाँव में बैठकर आराम करेगी, देखो तो। मालकिन, मालकिन, ये आप क्या कह रही हैं? आप, आप मुझे इस तरह से काम से कैसे निकाल सकती हैं? और मैं आपकी एक आवाज़ में ही तो काम करती हूँ, आप जैसा कहती हैं वैसा ही तो करती हूँ। देखिए, देखिए मालकिन, गरीब के पेट पर लात मत मारिए। यहाँ पर काम कर कर ही तो मैं अपने बच्चों को दो समय का खाना खिलाती हूँ, अपने बीमार पति की दवाइयाँ लेकर आती हूँ। देखिए, देखिए, मुझे काम से मत निकालिए, मत निकालिए मुझे काम से, मुझे यहाँ पर काम करने दीजिए। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, आपके पैर पकड़ती हूँ, मुझे काम से मत निकालिए। काम से तो मैंने तुझे निकाल दिया है, क्योंकि एक बार जो मैं सोच लेती हूँ वो कर कर ही रहती हूँ, किसी की नहीं सुनती। और तुझ जैसी गरीब दो टके की नौकरानी की बात सुनूंगी कभी नहीं। चुपचाप बाहर का रास्ता देख। मालकिन जी, अगर आप मुझे काम से निकाल ही रही हैं तो मेरे पूरे महीने की पगार दे दीजिए, कल महीना पूरा हो जाएगा। <laughs> पगार? कैसे पगार? कौन से पगार? कोई पगार वगार नहीं मिलने वाली। मैं तुझे एक रुपया नहीं देने वाली। अगर तूने ज्यादा चिक चिक की तो एक मिनट लगेगी मुझे पुलिस को यहाँ पर बुलाने में, और तेरे पर कोई भी चोरी का इल्जाम लगाकर तुझे सलाखों के पीछे पहुंचा दूंगी। मेरे से उलझने की कोशिश मत कर, मैं तुझे एक रुपया नहीं देने वाली। चुपचाप बाहर का रास्ता देख। सेठ की पत्नी के यही शब्द सुनकर मानो जैसे सुलेखा की किसी ने जान ही निकाल ली हो, क्योंकि वो अच्छी तरह से जानती थी कि यहाँ पर काम मिलना कितना ज़्यादा मुश्किल है। बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों से तो एक घर में काम करने का मौका मिला था और यहाँ से भी उसे निकाला जा रहा था। ये अमीर लोग कितने ज़्यादा निर्दयी कठोर होते हैं, इनके सीने में दिल नहीं होता, इन्हें गरीब की मजबूरी का कोई अंदाज़ा नहीं होता। अब मैं अपने गरीब परिवार का पालन पोषण कैसे करूंगी, कैसे? हे ऊपर वाले, तो हम जैसे गरीबों को इतना बेबस, इतना लाचार क्यों बनाता है, क्यों? अब मैं क्या करूं, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। सुलेखा सुबह से लगातार गर्मी में काम कर रही थी। इतनी तेज धूप में उसकी तबीयत पहले ही ठीक नहीं थी और अब उसे इतना बड़ा झटका मिला था और उसे धूप गर्मी कुछ नज़र नहीं आ रही थी। वो बस अपने बच्चों के बारे में, अपने बीमार पति के बारे में सोच रही थी, जिस वजह से उसकी तबीयत और भी ज़्यादा बिगड़ जाती है। किसी तरह वो घर तक पहुंच जाती है। अपनी माँ की इतनी ज़्यादा तबीयत खराब देखकर उसके दोनों बच्चे घबरा जाते हैं। उसका बीमार पति भी घबरा जाता है। अगले दिन सुलेखा काम की तलाश में जा रही थी कि तभी उसकी बेटी कहती है, माँ आप कहाँ जा रही हैं? आज काम करने मत जाइए, आज बहुत ही ज़्यादा गर्मी है और आपकी तबीयत भी बिल्कुल ठीक नहीं। मुझे नहीं लगता कि आपको इस हालत में काम पर जाना चाहिए। मेरी प्यारी बच्ची, मैं तुझे क्या बताऊं, मैं काम पर नहीं जा रही, काम ढूंढने जा रही हूँ। अगर गर्मी देखकर घर से बाहर नहीं निकली तो तुम्हें क्या खिलाऊंगी? तुम्हारे पिता की दवाइयाँ कहाँ से लेकर आऊँगी? मुझे तो जाना ही होगा, जाना होगा। मेरी प्यारी बच्ची, मैं ठीक हूँ, जाना ज़रूरी है। सुलेखा अपने घर के हालात अच्छी तरह से जानती थी। उसे पता था कि वो घर पर आराम करने के लिए नहीं बैठ सकती और वो इतनी ज़्यादा तबीयत खराब में, इतनी ज़्यादा गर्मी में घर से बाहर काम ढूंढने के लिए निकल जाती है। वो जगह-जगह काम ढूंढने जाती है, लेकिन उसे कहीं कोई काम नहीं मिलता। तबीयत पहले ही इतनी ज़्यादा ख़राब थी और ऊपर से गर्मी भी इतनी ज़्यादा थी, जिस वजह से सूरज की किरणें उससे बर्दाश्त नहीं हुई और वो सड़क पर ही बेहोश होकर गिर जाती है कि तभी एक गाड़ी आती है और उसे एक गरीब बेहोश नज़र नहीं आती और वो अपनी गाड़ी से टक्कर मारकर वहाँ से तेज रफ्तार से निकल जाती है। सुलेखा को कोई बचाने नहीं आता और बेचारी सड़क पर ही तड़प तड़प कर मर जाती है। और जब इस बात की खबर उसके दोनों बच्चों को लगती है तो उनका रो रो कर बुरा हाल हो जाता है। माँ, माँ आपको क्या हो गया? अपनी आंखें खोलिए, अपनी आंखें खोलिए, आप ऐसा नहीं कर सकती। माँ अपनी आंखें खोलिए। दीदी दीदी, माँ को क्या हुआ? माँ अपनी आंखें क्यों नहीं खोल रही और इनके सर से कितना ज़्यादा खून निकल रहा है, वो हमसे बातें क्यों नहीं कर रही? दीदी, मुझे लगता है कि हमें माँ को अस्पताल लेकर जाना चाहिए, अस्पताल जाकर वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। नहीं नहीं बच्चों, अब तुम्हारी माँ अस्पताल जाकर भी ठीक नहीं होंगी, क्योंकि वो तुम्हें छोड़कर जा चुकी हैं, वो इस दुनिया में नहीं रही। खुद को संभालो प्यारे बच्चों, खुद को संभालो। यह सुनकर दोनों भाई बहन के पैरों तले जमीन खिसक जाती है कि अब उनकी माँ इस दुनिया में नहीं रही। वहीं सुलेखा का पति सुभाष अपनी पत्नी की राह देख रहा था कि उसके दोनों बच्चे उसकी पत्नी को बचाकर लेकर आ जाएंगे, लेकिन उसे क्या पता था कि उसकी पत्नी उसे छोड़कर जा चुकी है। दोनों भाई बहन इतनी ज़्यादा गर्मी में अपनी गरीब माँ की अर्थी घर पर लेकर आ जाते हैं और जब दोनों बच्चों का बीमार पति अपनी पत्नी की अर्थी देखता है तो उसका भी रो रो कर बुरा हाल था। दोनों भाई बहन और सुभाष का रो रो कर बुरा हाल था। कुछ समय बाद सुलेखा का दाह संस्कार हो जाता है। अब घर में घर को संभालने वाला कोई नहीं था। दोनों भाई बहन से घर के हालात देखे नहीं जा रहे थे, इसलिए वो घर को संभालने की जिम्मेदारी उठाते हैं और वो काम ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। उन्हें कोई काम तो नहीं मिलता, लेकिन वो बगीचे से फूल तोड़ तोड़ कर दो पैसे कमाने के लिए सड़क पर निकल जाते हैं। कोई उनसे फूल खरीद लेता, कोई नहीं खरीदता। कुछ समय बाद दवाई ना मिलने की वजह से सुभाष भी अपने दोनों बच्चों को छोड़कर चला जाता है और अब दोनों बच्चे अनाथ हो जाते हैं। दोनों भाई बहन को बहुत दुख होता है, लेकिन वो हिम्मत नहीं हारते, एक दूसरे का सहारा बनते हैं, एक दूसरे को संभालते हैं और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं। बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में राखी अपनी तीन बेटियां और एक शराबी पति के साथ एक छोटे से घर में रहा करती थी। राखी का पति किशोर दास वह निकम्मा था, कोई काम काज नहीं करता था, शराब पीता, जुआ खेलता और अपने आवारा दोस्तों के साथ घूमता फिरता था। राखी अपना और अपनी तीनों बेटियों का पालन पोषण करने के लिए मेहनत मजदूरी क्या करती थी, लेकिन किशोर दास राखी को मजदूरी भी सुकून से नहीं करने देता था। जब भी वह शाम को घर आती तो किशोर दास राखी को मारता। बेचारी राखी पूरे दिन बाहर काम कर कर आती और घर आने के बाद शराबी पति से मार भी खाती और उसके बाद अपनी बेटियों के लिए चूल्हे पर खाना भी बनाती। ऐसे ही एक दिन बड़ी बेटी सौम्या कहती है, माँ, जब भी मैं किसी और के पिताजी को देखती हूँ तो मुझे बहुत दुख होता है। मैं सोचती हूँ कि ऊपर वाले ने हमारे पिताजी को ऐसा क्यों बनाया, उन्हें अपने बच्चों की चिंता और अपनी पत्नी की चिंता क्यों नहीं है, उनका सहारा क्यों नहीं बनते। पिताजी हम तीनों बहनों को एक फूटी आंख नहीं देखते और आपको भी मारते हैं, पीटते हैं। पिताजी ऐसा क्यों करते हैं, वैसे क्यों हैं? पिताजी को देखकर डर नहीं बल्कि हिम्मत आनी चाहिए, लेकिन हम तो जब भी पिताजी को देखते हैं डर के मारे कांपने लगते हैं। सौम्या, नेहा, सितारा, मेरी प्यारी बेटियों, चुप हो जाओ। अगर तुम्हें बाप का प्यार नहीं मिल रहा तो क्या हुआ, तुम्हारी माँ तो तुमसे बहुत प्यार करती है, तुम्हारे लिए जान भी निछावर कर सकती है। सिर्फ तुम्हारे लिए ही तो मैं अपने शराबी पति का जुल्म और अत्याचार सहन कर रही हूँ, वरना कब का यह घर छोड़कर चली जाती। तीन तीन लड़कियों को इस जालिम दुनिया में कहाँ लेकर जाऊँ, बस इस बात का डर लगा रहता है और इस नर्क जैसी ज़िंदगी में तुम्हें लेकर रह रही हूँ। मगर माँ, पिताजी को हम तीनों बहनों से प्यार क्यों नहीं है? वह हमसे प्यार क्यों नहीं करते? क्या बताऊं बेटा, बदनसीब होते हैं वह लोग जो बेटियों को बोझ समझते हैं, और तुम्हारे पिताजी भी उन बदनसीब में से एक ही हैं। उन्हें बेटियां नहीं बेटे चाहिए थे, इसलिए वह तुमसे प्यार नहीं करते। अच्छा छोड़ो, तुम्हारी माँ तो है जो तुमसे प्यार करती है। देखो मैंने आलू की सब्जी बनाई है, तुम्हें बहुत अच्छी लगेगी, खा लो। और सुबह उठकर तुम्हें स्कूल भी तो जाना है, स्कूल जाओगी तभी अपनी किस्मत बदल पाओगी, वरना नहीं। रेखा अपनी बेटियों से बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी और वह अपनी बेटियों को पढ़ा रही थी ताकि वह अपनी तीनों बेटियों को उनके पैरों पर खड़ा कर सके और राखी रात में भी काम करने जाया करती थी ताकि वह ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा सके और अपनी बेटियों का भविष्य संवार सके। ऐसे ही एक दिन तीनों बहनें स्कूल जा रही थी कि तभी किशोर दास तीनों को रोककर कहता है,
कहाँ जा रही हो? आज से तुम्हारे स्कूल जाना बंद, कोई पढ़ाई वढ़ाई नहीं होगी, बहुत कर ली पढ़ाई।
देखिए जी, आप मेरी बेटियों को स्कूल जाने से नहीं रोक सकते और फिर इनके स्कूल जाने में बुराई ही क्या है, और स्कूल के पैसे तुमसे तो नहीं लिए जा रहे।
बुराई क्या है? यह लड़कियां हैं, लड़कियां बाहर नहीं जाया करती, वह घर का काम संभालती हैं। अगर बेटा होता तो मैं उसे बहुत बड़ा अफसर बनाता।
इस ज़माने में भी आपकी सोच वही पुरानी है। लड़कियां कहाँ से कहाँ पहुँच रही हैं और तुम सोचते हो कि लड़कियां अभी चूल्हा चौका ही संभाल रही हैं। लड़कियां चूल्हा चौका भी संभाल सकती हैं और बाहर की दुनिया भी। एक बार इन्हें बाहर निकलने का मौका तो दीजिए, कुछ करने का मौका तो दीजिए। और आप भी तो एक मर्द हैं, आप क्या कर रहे हैं? सारा दिन आवारा दोस्तों के साथ घूमते हैं, शराब पीते हैं और अपनी पत्नी को आकर पीटते हैं और उसकी कमाई खाते हैं, एक औरत की कमाई खाते हैं।
पागल औरत मुझसे जबान लड़ाती है, रुक अभी तुझे सबक सिखाता हूँ।
किशोर दास अपनी तीनों बेटियों के बैग छीनकर चूल्हे में फेंक देता है और वह जलकर राख हो जाते हैं। रेखा यह देखकर बहुत ही ज्यादा फूट फूट कर रोती है कि उसकी बेटियों का भविष्य किस तरह से आग में जल रहा है और वह अपनी बेटियों की भी बहुत पिटाई करता है और उसके बाद रेखा की भी बहुत ज्यादा पिटाई करता है। उसके सर से खून भी निकलने लगता है। तभी कुछ समय बाद वहां पर कुछ आदमी आ जाते हैं और वह किशोर दास से कहते हैं,
किशोर, तुझे अपनी मौत से डर नहीं लगता? मेरे पैसे कब लौटा रहा है? आज मैं बिना पैसे लिए घर नहीं जाऊंगा। अरे लाला भाई, आपसे किसने कह दिया मैं आपके पैसे नहीं दूंगा? मेरे पास घर है, आप उस पर कब्जा कर लीजिए।
नहीं नहीं, यह आप क्या कह रहे हैं? यह घर अगर आप इन लोगों को दे देंगे तो मैं अपनी बेटी के साथ कहाँ जाऊंगी? और यह सिर्फ मेरी ही तो बेटियां नहीं है, आपकी भी तो बेटियां हैं। आप अपनी बेटी के ऊपर इतना बड़ा जुल्म कैसे कर सकते हैं? देखिए, आज तक आपने हमारे ऊपर जितना जुल्म और अत्याचार किया वह कम था क्या जो आप अपने हमसे छत भी छीन ली? यह घर इन लोगों के हवाले मत करो, ऐसा मत करो। मैं गरीब माँ अपनी बेटियों को कहाँ लेकर जाऊंगी, कहाँ?
किशोर दास रेखा की एक नहीं सुनता और वह घर के कागजात उन आदमियों को दे देता है और वह सभी आदमी रेखा और उसकी बेटियों को घर से निकाल देते हैं और उनका सामान भी बाहर फेंक देते हैं। रेखा अपने घर का सामान समेटती है, अपनी बेटियों को लेती है और निकल पड़ती है। माँ, अब हम कहाँ जाएंगे, कहाँ रहेंगे? और पिताजी ने तो हमारे स्कूल की सभी किताबें जला दी। आपने कितनी मेहनत से पैसे जोड़कर हमें किताबें खरीद कर दी थी। अब तो हम स्कूल भी नहीं जा सकते। स्कूल जाना तो बहुत दूर की बात, अब तो हमें ये भी नहीं पता कि हमें खाना भी खाने के लिए मिलेगा या फिर नहीं, सर छुपाने के लिए छत मिलेगी भी या नहीं। ऊपर वाले से मेरी प्रार्थना है, जैसे हमारे पिताजी हैं वैसे पिताजी किसी को ना मिले। मेरी प्यारी बच्ची, चिंता ना करो, कोई ना कोई रास्ता मिल ही जाएगा। मैं जहाँ पर काम करती हूँ वह मालकिन, उनका घर बहुत बड़ा है, क्या पता वो हमें इतने बड़े घर में छोटी सी जगह रहने के लिए दे दे। रेखा अपनी तीनों बेटियों को अपनी मालकिन के घर ले जाती है और उनसे कहती है, मैम साहब, आप तो मेरे पति के बारे में जानती ही थी कि वह शराब पीकर मुझे मारता था, पीटता था। अब तो उसने अपनी बेटियों को भी नहीं छोड़ा, हमें घर से बेघर कर दिया। हमारे पास सर छुपाने के लिए छत नहीं है और मैं गरीब अपनी तीन तीन बेटियों को कहाँ लेकर जाऊँ? मेरे पास तो किराया देने के लिए भी पैसे नहीं हैं। क्या आप अपने इतने बड़े महल से घर में छोटी सी जगह दे देंगी? उसके लिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा काम करने के लिए भी तैयार हूँ। अरे बाप रे बाप, रेखा की लड़कियां तो बड़ी ही ज़्यादा सुंदर हैं। इस कच्ची उम्र में इतनी ज़्यादा सुंदर हैं और जब बड़ी हो जाएंगी तो लगता है मेरे हाथ मार लग गया, इन्हें इतनी आसानी से जाने नहीं दूंगी। और यह गरीब माँ <laughs> ये मेरा क्या ही बिगाड़ लेगी, इसे तो रहने के लिए आसरा दे देती हूँ, वो ही काफ़ी है। हाँ हाँ, क्यों नहीं रेखा, तुम हमारे यहाँ कब से काम कर रही हो, तुम्हारे लिए इतना तो मैं कर ही सकती हूँ। ठीक है, बाहर जो कमरा पड़ा है वहाँ रह सकती हो, लेकिन काम ज़्यादा करना पड़ेगा, ये मत सोचना फिर ही मैं रख लूँगी। हाँ, पहले ही बता देती हूँ। रेखा की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा कि उसे अपनी बेटियों के साथ सर छुपाने के लिए छत मिल गई। रेखा बहुत ही ज़्यादा खुश थी, लेकिन बेचारी को कहाँ पता था कि उसकी मालकिन के दिमाग में क्या चल रहा है, वह उसकी बेटियों के साथ क्या करने वाली है। ऐसे ही एक दिन मालकिन जानकी रेखा से कहती है, रेखा, हमारे गांव का जो पीछे वाला जंगल है वहां से जड़ी बूटियां लेकर आओ। मैंने सुना है वहां की जड़ी बूटियां बहुत ही ज्यादा असरदार होती हैं। आजकल मेरे बदन में बहुत दर्द रहता है, सोच रही हूँ वहीं की जड़ी बूटियों का सूप बनाकर पी लूँ ताकि बदन दर्द ठीक हो सके। मगर मैम साहब, वह जंगल तो बहुत दूर है और आप बाहर गर्मी देख रही हैं कितनी ज़्यादा है, और मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं। क्षमा कर दीजिए, आपके मेरे ऊपर बहुत सारे एहसान हैं। मैं आपके काम के लिए मना तो नहीं कर सकती, लेकिन तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। जैसे ही तबीयत ठीक होगी मैं वैसे ही आपके लिए जड़ी बूटियां ला दूंगी।
काम न करने के सौ बहाने मैंने तुम्हें और तुम्हारी बेटी के लिए रहने के लिए जगह दी, तुम्हारे ऊपर इतने सारे एहसान किए, तुम्हें यहाँ पर दो समय का खाना खाने के लिए मिलता है, वो भी इतना ज्यादा अच्छा। उस टूटी फूटी झोपड़ी में तो तुम्हें रूखा सूखा ही मिलता होगा, यहाँ पर अच्छा खाना खा रहे हो, फिर भी तुमसे मेरा छोटा सा काम नहीं हो रहा, उसे करने के लिए मना कर रही हो। तुम जैसे गरीब लोगों के ऊपर तो एहसान करना चाहिए ही नहीं। <laughs> ठीक है ठीक है मैम साहब, मैं चली जाती हूँ। सौम्या, नेहा, सितारा, बेटा मुझे आने में समय लग जाएगा, हो सकता है कि दो दिन भी लग जाए, लेकिन इन दो दिनों में जो तुम्हारी माँ का काम है वह तुम्हें करना है। मैम साहब को किसी भी काम में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। झाड़ू, पोंछा, बर्तन, खाना बनाना, कपड़े धोना, सुखाना, इस्त्री करना, सब काम अच्छे से करना, ठीक है? और अपना ख्याल रखना। <laughs> माँ, मैं आपके साथ चलती हूँ, आपकी तबीयत भी ठीक नहीं है। नहीं नहीं, इतने सारे काम हैं, तुम्हारी दोनों बहनें नहीं कर सकती, तुम तीनों बहनों को ही करने होंगे। तुम्हारी माँ जा सकती हैं, इतनी भी कोई ज्यादा बीमार नहीं है। रेखा अपनी तीनों बेटियों को जानकी के घर छोड़कर जड़ी बूटियां लेने चली जाती है। तभी रेखा के जाने के बाद जानकी जिन लोगों को रेखा की तीनों बेटियों को बेच रही थी उन्हें बुला लेती है। वह जानकी के घर आकर उन तीनों लड़कियों को लेकर जाने लगते हैं। <laughs> बेचारी गरीब माँ, उसे तो पता ही नहीं है कि उसके आने के बाद उसकी बेटियां यहाँ पर उसे मिलेंगी ही नहीं। चलो अच्छा ही है, उस गरीब माँ को भी अपनी मनहूस बेटियों से छुटकारा मिल जाएगा। जानकी अच्छे दामों में बेचारी गरीब रेखा की तीनों बेटियों को बेच देती है और वह गुंडे अपने साथ उन्हें लेकर जाने लगते हैं। एक कार में बिठा देते हैं, उनका मुंह बंद कर देते हैं। रेखा जड़ी बूटियां लेने जा रही थी, लेकिन आज गर्मी बहुत ज्यादा थी। ऐसा लग रहा था जैसे सूरज नीचे ही आ गया हो और पहले ही रेखा की तबीयत ठीक नहीं थी, जिस वजह से उसे चक्कर आ जाते हैं और वह वहीं सड़क पर गिर जाती है। रेखा होश में आती है और एक जगह बैठ जाती है। कुछ समय बाद उन गुंडों की गाड़ी उसी जगह आकर खड़ी हो जाती है। वह पानी लेने के लिए दुकान पर आते हैं। तभी रेखा को एहसास होता है कि जैसे कि उसकी बेटियां यहीं आसपास हों। <laughs> मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि जैसे मेरी बेटियां मेरे आसपास ही हों, उनकी खुशबू मैं महसूस कर पा रही हूँ। अरे नहीं नहीं, मुझे मेरी बेटियों की चिंता हो रही है, बस इसलिए ऐसा लग रहा है, वरना वह तो मैम साहब के महल में हैं, सुरक्षित हैं। लेकिन फिर भी मन बहुत ज़्यादा घबरा रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे मेरी बेटियां मेरे आसपास हों। माँ, माँ, हम यहाँ पर हैं, देखिए आपकी बेटियों को यह गुंडे लेकर जा रहे हैं, हमें बचा लीजिए माँ, माँ हमें बचा लीजिए, देखिए ये गुंडे हमें लेकर जा रहे हैं। सौम्या की आवाज़ सुनकर रेखा के कान खड़े हो जाते हैं और वह अपनी बेटी को कार में बंधा हुआ देख लेती है। यह देखकर रेखा के पैरों तले जमीन खिसक जाती है और वह अपनी बेटी को बचाने के लिए भागने लगती है और वह गुंडे अपनी गाड़ी लेकर जाने लगते हैं। रेखा भागती रहती है।
बहुत भागती है, उसके पैरों से खून भी निकलने लगता है, लेकिन वह हार नहीं मानती और अपनी बेटियों का पीछा करती रहती है। तभी उसे पास में एक पुलिस स्टेशन मिलता है। वह तुरंत वहां जाकर कंप्लेंट करती है तो वहां के पुलिसकर्मी भी रेखा का साथ देने के लिए तैयार हो जाते हैं और वह जगह-जगह नाकाबंदी कर देते हैं। रेखा अपनी बेटियों को ढूंढती है और उन्हें याद कर कर बहुत रोती है। नहीं नहीं मेरी प्यारी बच्चियों, तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम्हारी माँ तुम्हें बचा लेगी, देखना तुम्हें कुछ नहीं होने देगी। मेरी प्यारी बच्चियों, तुम्हें कुछ नहीं होगा। कुछ समय बाद पुलिस उन गुंडों को पकड़ लेते हैं और रेखा अपनी बेटियों को गले लगाकर बहुत रोती है। माँ, माँ, यह दुनिया बहुत जालिम है, किसी के ऊपर भरोसा नहीं करना चाहिए, किसी के ऊपर विश्वास नहीं करना चाहिए। आपको पता है आपकी मालकिन, उन्होंने हमें बेच दिया, वो भी अच्छे दामों में। उन्होंने जानबूझकर आपको घर से बाहर निकाला था ताकि वह हमें बेच सके। वह बहुत बुरी है। माँ, माँ, नेहा सितारा देखो, माँ बेहोश हो गई, माँ कुछ बोल क्यों नहीं रही? माँ देखिए आपकी तीनों बेटियाँ आपके पास है, माँ कुछ तो बोलिए। सौम्या दीदी, लगता है माँ की तबीयत ठीक नहीं है, हमें तुरंत इन्हें हॉस्पिटल लेकर जाना चाहिए। तीनों बहनें जल्दी से अपनी माँ को हॉस्पिटल लेकर जाती हैं। तभी डॉक्टर रेखा को चेक करने के बाद उसकी तीनों बेटियों से कहती हैं, सॉरी, तुम्हें अपनी माँ को यहाँ पर लाने में बहुत ज़्यादा देरी हो गई, अब वह इस दुनिया में नहीं रही, तुम्हें छोड़कर जा चुकी हैं। लगता है इन्होंने अपने शरीर से, अपने वजूद से ज़्यादा काम लिया, जिस वजह से इनका शरीर इनका साथ नहीं दे पाया। तुम्हें हिम्मत से काम लेना चाहिए। नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, माँ हमें छोड़ के नहीं जा सकती। माँ ने हमें बचाने के लिए अपनी जान की भी परवाह नहीं की और उन्होंने हमें तो बचा लिया, लेकिन खुद हमें छोड़कर इस दुनिया से चली गई। अब हम आपके बिना कैसे रहेंगे, कैसे इस दुनिया का सामना करेंगे? माँ बताइए, आप हमें छोड़कर क्यों चली गई? कृपया करके आंखें खोलिए, हमें छोड़कर मत जाइए माँ। नेहा, सितारा, मेरी प्यारी बहनों, माँ हमेशा हमें अपने पैरों पर खड़ा देखना चाहती थी, दुनिया के सामने मजबूत इंसान बनाना चाहती थी और पिताजी को भी ये दिखाना चाहती थी कि लड़कियां लड़कों से कम नहीं, तो हम अपनी माँ का सपना ज़रूर पूरा करेंगे। हम मेहनत मजदूरी करेंगे, पैसे कमाएंगे, पढ़ेंगे लिखेंगे और अपनी माँ का सपना पूरा करेंगे और अपनी माँ की मौत का बदला भी लेंगे। हम मजबूत बनेंगे, अपनी माँ का सपना ज़रूर पूरा करेंगे। इस तरह से सौम्या अपनी दोनों छोटी बहनों को हिम्मत और साहस देती है और तीनों बहनें अपने आंसू साफ करती हैं, हॉस्पिटल से अपनी गरीब माँ की अर्थी लेकर जाती हैं और उसका दाह संस्कार कर देती हैं। और वह तीनों बहनें अपनी रक्षा भी करती हैं, मेहनत मजदूरी भी करती हैं और पढ़ाई भी करती हैं। वह बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रही थी। वह ना रात देखती हैं ना दिन देखती हैं, बस मेहनत और पढ़ाई करती रहती हैं। और एक दिन उनकी मेहनत रंग भी लेकर आ जाती है और एक दिन तीनों बहनें कामयाब हो जाती हैं। सौम्या कलेक्टर बन जाती है, नेहा टीचर बन जाती है और सितारा वह सोशल वर्कर बन जाती है।
और एक दिन तीनों बहनें मिलकर जानकी के खिलाफ सबूत इकट्ठे कर कर उसे पुलिस के हवाले भी कर देती हैं। जानकी को भी उसकी की की सज़ा मिल जाती है और तीनों बहनें अपनी माँ की मौत का भी बदला ले लेती हैं और एक साथ हंसी खुशी ज़िंदगी व्यतीत करती हैं।